किपी बो हलो गाइस वेलकम बैक टो मैं सैमेल जिस्टो गाइस मैंने इंस्टाग्राम पे पोल किया था जिसमें मैंने लिखा था कि मैं अपने नेक्स्ट यूट्यूब वीडियो में कौन से मेकप लोग ख्रीयर करूँ पार्टी मेकप और एव्रीडे मेकप वहाँ पे जो वोटिंग साय है उसमें एव्रीडे मेकप को ज्यादा वोट मेरा है तो मैं आज इस मेकप लोग को प्लेट करने वाली हूँ और मैं कुछ टिप्स पी दूंगी ताकि आप लोग को ग्लोग को ग्लोईंग दिवी कांड अफ प्लेट करने वाली हूँ तो ग्लोईंग एव्रीडे कांड आफ मेकप के लिए स्किन का अच्छे से प्रेप होना बहुत ही जादा जरूनी है सो मैं आज स्किन को कुछ एक्स्ट्रा प्रेप करूंगी और उसके लिए मैंने फेस को अच्छे से वाश कर लिया है और उसके बाद मैंने टोनर अप्लाई किया है अभी मैं यह जो इन्वाईवी का सीट मास्क है मेने पास यह मुझी यह मिला है सो इसको मैं अप्लाई करूंगी और 30 मिनिट्स के लिए इसको अप्लाई करना पड़ता है आप 30 मिनिट्स से ज्यादा अप्लाई कर सकते हो लेकिन कम टाइम के लिए अप्लाई करने से कोई फरक नहीं पड़ेगा और यह बेस्ट की हो सकता है एपके से पहले चाही होगा र मेरीक सेहे रेट पीसे मांक है उनको उनको ठाइड़ची जो की बहुत जादा हई पाध्य जेरख mechanics और खारभीक होगा, जो की बहुत जादा है तक मैंने पुपल से कोई भी sheet mask कभी तक त्राइ नहीं किया है, अज फर्स टाइम मैंसे ट्राइ करने वाली हूँ, वोल्कनिक आश है इसका वेलियंट, तो मैंसे ट्राइ करने वाली हूँ, इसका एक चोटा सा मैं देदूद्ड देदूद्गी और इसके साथ साथ में चेख इसका है 99 रूपीज है इसका MRP और 20 ml है वान्टीटी जो एक है अबर बती यसे समें इसका सीट मास्क जो होता है वो मेरे पेस्ट्री हमेशा भी बड़ा हो जाता है थोरा सा यह वी शायद होगा देता है बताँ आप अब आप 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 अब आप ए मैं इसे ही रिमोव करने वाली हो कर दो कर दो आप पुर मेरे रहा है करते हमने जो इस सब्सकते है और हुआ थे पुर्ब्टम घड़ा नो Do you look at toen out the main eye? जो रहे हैं कि बेदाऊ नो, कि क्या दो, हमका यह बना टाईट है लेकिन एसने हदरीशन बहोत अच्छे से प्रवाइट किया है एक एक बाद और गाल इसके बाद मैं प्लाइ करूं की एक फेशियल और बस थूड्रॉप इस करूंगी कि और अपने फेस को क्योंकि अल्डिटा है फेस को मैं अपनी फेस पे 5 मिनिटस तक अब्रोर को प्राइमर घोड़ने दूँझे और इसके बार मैं अपनीमे कर व हो यह ओड हो प्राइमर्स कर दूँदी करा व दूप लिए और गबने फंदये प्राइम अपनार अबी लोटस्टे प्राइमर दूड़ता हो लोटस्टे आपलाई और ब्रेस करते एक अंडर भी आपलाई कर दे तक बोस को से टेकर देग कि अंडर तक भी दोर्चाना है ताकि यह वह भी बोस को फिल कर दे यह अभी मेरी skin tone से थोड़ा सा light तिक रहा होगा लेकिन यह oxidize होगा मेरी skin tone का हो जाएगा क्योंकि fitmica foundation oxidize होता ही है अभी मैं swiss beauty का concealer अप्लाई कर रही हूँ इस concealer में थोड़ा सा yellow undertone है जो कि आपके face के जो dullness है और जो under eye की dullness है उसको दूर करने में मदद करता है अभी में एक चीज़ करना चाहूंगी कि आपके अगर T-zone पे नोस पे यहां पे अगर sweating ज्यादा होती है तो वहां पे आप लोग foundation ज्यादा मत अपड़ाई कि अगर ओड़ों को करने के लिए मैंने यहां पे swiss beauty के palette से इस dark brown को लिया है यह black दिख रहा है लेकिन यह black नहीं है यह dark brown color है तो इससे मैं अपने eyebrows को फिल कर लोंगी और बहुत ज्यादा structured और defined eyebrows नहीं चाहिए लिए बस जड़ा सा जो gaps है वो फिल कर लोंगी मैं और यहाँ पे मैंने लिया है इस angled brush को जिसे मैं अपने eyebrows को फिल कर लोंगी तो आप लोग देख सकते हो दोनों eyebrows में difference क्या है मतलब बहुत ज्यादा structured eyebrows नहीं है लेकिन थोड़ा सा थिक और तोड़ा सा फुलर दिख रहा है इस eyebrow से सो इसको भी मैं कर लेकिया हूँ सो अभी मैं पहले कॉंटूरिंग कर लोंगी एंच उसके बाद मेरे फेस को हो लूस पावडर से सेट करोंगी उसे थोड़ा सा स्ट्रक्टर दिखता है और आज मैं जादा कॉंटूरिंग नहीं करोंगी क्यूंकि ये एवरीडे कांड अफ लूक है सो सॉफ्ट कॉंटूरि सॉफ्ट कॉंटूरिंग मैं अभी मैं प्रोंच के ट्यालकम पावडर से मेरे पेस को सेट करूंगी एच को सेट करूंगी पूरिंग को सेट करूंगी त्प्रींग कर लें हूँ किउकि मैं अट प्रेस नहीं जादा पाउडरी काईड फिनिष नहीं चाती है विसमें इंची हो है तो अभी मैं अपने फेस पे यूज़ करी हूँ गुडवाइच का रोस ग्लो टोनर अपना मेकप कर लो इसके बाद मैं थोड़ा सा ब्लश अपलाई करोंगी सो मेरा जो ब्लश है वो टूट काया है सो मैंने इसे पार्ट पार्ट करके यहां पर रखा हुआ है वैसे यह सीवाना का ब्लश पैलेट है यह दो फिंक ब्लशे हैं यह एक ढीप दार्कर पिंक है और यह थोड़ा सा लाइट पिंक है इन उनों को मिक्स करते हुए मैं अपलाई कर रही हूँ अभी अगर आप ऑफिस के लिए में के लिए प्लिए कर रहे हो और अब आप से इस एरिया पर अपलाई कर रहे हो अगर आप तो आप प्रेंड बिले जा रहे हो या कुछ तो आप जहां भी भी अप्लाइ कर सकते हो अगर आप इतना सा ब्लश अप्लाइ करोगे तो वह बहुत ही ज्यादा फ्रेश और पिंकि पिंकि ताल चुकि अच्छा लगता है कोई ओर दॉप अच्छा ही लगता है यह देखे में तो मैं यह तो अपर तो अपर चींग और नोस भी अप्लाइ कर लेगी तो अब मैं आई मेकप करने वाली हूँ और आइस के लिए भी अपर पिंक कलर ही मैं यूज करने वाली हूँ क्योंकि वह थोड़ा सा नेच्छा लग यूज कर सकते हो लेकिन मैं थोड़ा सा पिंकिश काइंड आफ कलर यूज करने वाली हूँ इस पिंक कलर को और उसके साथ इसको थोड़ा सा और इसको मिक्स करते हूए अपलाई करूंगी ताकि वह थोड़ा सा लाइटर नेच्छा दिखेंगी तो अभी मैं इस प्रश को करूंगी और यहां से इस कलर को रहूंगी इस से मैं ब्लेंच करूंगी तो ॥ और अप्रियो मैं इस पिंक अपल्र को आपल को अपलाई क्लाएंक प्लाई कर लीए तो अइने प्लान हूँ को यूज़ करें को चुम्री पाउडरी कार्डव स्क्रीम है अपूर चला जाजा इस के लिए आप लोग देख सकते हो इस इस क्लो टॉमर को यूज़ करते ही फेस कितना स्यादा गुविंड निख लिए है अब ही मैं हाइलाइडर अपलाई करने भाली हो यहाँ पे मैं इस पर्ली काट डॉइफ हालाइ爸 क यूज़ करोंगी आज ऐसं थी लिए इन दो लिप्स्टिक को यूज़げ यहाँपे है एले क्लर लिपस्टिक का लिप्सटिक इसका कलर थोड़ा सा मिन्योनिश पिंग काइंड और उसके ऊपर मैं यूज करूं थी इन्वाइवे का आमन डॉयल इंफूज लिप्सकिक जिसका कलर थोड़ा सा मिन्योन है जिसके किनो आषिऀ भी आपना है तो अगना रोकार कि अधे उन्वाइवे कर दोड़ा चाहिए अगर आप लो को मेरे वीडियो पसंता रहे हैं तो प्लीज अमसब मेरे सेबे को अप्सप्स्राइब को सब्साइब को ड़िए और को टैप कर देजिए अब लन्य खर्में जाए इसाझ मेड विडिए शे जिख एंक त्रवाश्टि